अस्सलाम वालेकुम, मैं রিশাদ। Redmi Note 11 device के यूज़र्स के लिए एक बहुत ही बड़ा गुड न्यूज़ है। Xiaomi के तरफ से Redmi Note 11 device के लिए Android 12 का सेकेंड स्टेबल वर्जन का अपडेट रोल आउट किया जा चुका है। अगर आप एक Redmi Note 11 device के यूज़र हो तो आपको पता होगा इस डिवाइस के लिए Xiaomi के तरफ से Android 12 का जो फास्ट अपडेट था वो ग्लोबल में 13.0.4.0 में रोल आउट किया गया था एंड इंडिया में 13.0.1.0 वर्जन में रोल आउट किया जा चुका था। तो ऐसे में ग्लोबल वर्जन डिवाइस के लिए अब फिर से एक नया अपडेट रोल आउट किया गया है 13.0.4.0 के बाद 13.0.5.0 Android 12 base second update. जैसे कि इस टाइम पे यहाँ पर आप लोग देख सकते हो, मेरे पास एक Redmi Note 11 global variant device है एंड इसमें Android 12 का सेकेंड अपडेट मुझे देखने को मिल गया है, जिसका वर्जन है 13.0.5.0। अगर मैं ऑल स्पेक पे जाऊं तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हो ये Redmi Note 11 device का एक ग्लोबल वेरिएंट डिवाइस है। तो इसमें आपको एंड्रॉइड सिक्योरिटी पैच अक्टूबर महीने का देखने को मिल जाता है, मतलब कि अक्टूबर महीने का एंड्रॉइड सिक्योरिटी पैच अपडेट किया गया है इस वर्जन में। इसके अलावा यहाँ पर और भी काफ़ी सारे चेंजेस आपको देखने को मिलता है, जैसे कि इस टाइम पे आप लोग देख सकते हो ये नया एक ऐप यहाँ पर ऑटोमेटिकली आ गया है, पता नहीं इसका काम क्या है, लेकिन गेम की तरह से लग रहा है, पता नहीं क्यों ये आया है, Xiaomi की तरफ से लगता है इसे ऐड किया गया है। खैर जो भी हो, अगर आपके पास Redmi Note 11 global variant device है तो आप अपने फ़ोन के अपडेटर ऐप में जाकर चेक कीजिए, आपको भी ये अपडेट देखने को मिलेगा, क्योंकि ये अपडेट ऑलमोस्ट पब्लिक रिलीज ही हो गया है, बहुत लोगों को देखने को मिलना स्टार्ट हो गया है। लेकिन अगर आपके पास इंडियन वेरिएंट डिवाइस है तो आपके डिवाइस के लिए अभी तक ये अपडेट रोल आउट नहीं किया गया है। जैसे कि आप लोग जानते ही हो, इंडिया में इस डिवाइस के लिए Android 12 का जो फास्ट अपडेट रोल आउट किया गया था उसका वर्जन था, था 13.0.1.0। तो अब जो इस डिवाइस के लिए ये जो ग्लोबल में नया नया अपडेट आया है वो जब आपको देखने को मिलेगा वो हो सकता है कि आपको 13.0.2.0 वर्जन में देखने को मिल जाए। जब भी देखने को मिलेगा मैं आपको ज़रूर बता दूंगा। फिलहाल इस वीडियो में बस इतना ही।